तरीके से आज आयोध्या में राम मंदिर पर फैसला आना है और लोगों को लंबे समय से इस फैसले का इंतिजार था बेहत एतिहासिक दिन है सारे दस बजे सुप्रिम कोर्ट में ये फैसला सुनाया जाएगा इस वक्त मैं CGI के घर के बाहर खड़ी हुई हूँ और कुछ ही देर बाद CGI जो सुप्रिम कोर्ट के लिए यहां से रवाना होने वाले हैं आपको दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर सुरक्षा के तमाम पुक्ता इंतिजाम किये गए हैं लुटियन जोन को पूरी तरीके से सम्विदिन शील्ड इलाके में बदल दिया गया है पैरा मिलिटरी फोर्सिस भी आलग आई गई है साथ में ही जस्टिस बोबड़े का घर भी है जो की पांच जजजिस फैसला सुनाने वाले हैं उसमें जस्टिस बोबड़े भी शामिल ह उनके घर के भार भी सुरक्षा विवस्ता बढ़ाई गई है और सीजिया आई को जेट प्लस की सुरक्षा दी गई है हलचल तमाम यहां पर देखने के लिए मिल रही है सामने ही ग्रे मंत्री अमिशा का घर है हर मुव्मेंट पर पहनी नजर रखी जा रही है और इंतजार ह है लंबे समय से जिस तरी किसे लगातार 40 दिन तक लगातार सुप्रीम कोट में मामले की सुनवाई हुई सभी पक्षो को सभी दलीलों को पूरी द्रंटा धेरता के साथ सुना गया और आज फैसले की घड़ी आई है तो बेहत दिन बेहत एहम दिन आज का है लोगों को सिर् अब सारदेस बजे जब फैसला आएगा क्या कुछ फैसला आएगा यह तो सारदेस बजे के बाद ही पता चल पाएगा लेकिन सबकी निगाहें इसी फैसले पर टिकी हुई है